नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ ऋचा सिन्हा, ek Biharin, और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिए। माता रानी आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं शीतला अष्टमी व्रत के बारे में, जिसको कि basora ashtami भी कहते हैं। तो दोस्तों इस साल यानी 2019 में ये व्रत कब मनाया जाएगा, उस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा का महत्व क्या है, basora ashtami का व्रत क्यों मनाया जाता है, पूजा की विधि क्या है, इसमें आपको किन सामग्रियों की ज़रूरत पड़ेगी, पूजा के दौरान हमें किन बातों का विशेष ध्यान रखना है, तो इन सब चीज़ों के बारे में आज हम विस्तार पूर्वक बात करेंगे। इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो इस प्रकार के तमाम ज्ञानवर्धक जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए और फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों शीतला माता का व्रत चैत मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी को मनाया जाता है, यानी कि होली के ठीक 8 दिन बाद। शास्त्रों के अनुसार इस पूजा का बहुत महत्व होता है और इसे करने से घर से रोग कोसों दूर रहते हैं। स्कंद पुराण के अनुसार इस व्रत को 4 महीने में करने का विधान है। इस व्रत पर एक दिन पहले ही बनाया हुआ भोजन किया जाता है, इसलिए इसको बसोड़ा, लसोड़ा या बसियौरा भी कहते हैं। दोस्तों sheetala saptami या sheetala ashtami और माँ शीतला की महत्ता का उल्लेख स्कंद पुराण में बताया गया है। यह दिन देवी शीतला को समर्पित है। पौराणिक कथाओं के अनुसार शीतला माता चेचक, खसरा आदि की देवी के रूप में पूजी जाती हैं। इन्हें शक्ति के दो स्वरूप देवी दुर्गा और देवी पार्वती के अवतार के रूप में जाना जाता है। इस दिन लोग माँ शीतला का पूजन करते हैं ताकि उनके बच्चे और परिवार वाले इस तरह की बीमारियों से बचे रहें। कुछ लोग इसे सप्तमी के दिन मनाते हैं, कुछ प्रांतों में यह पूर्व अष्टमी के दिन मनाया जाता है। दोनों ही दिन माता शीतला को समर्पित है। महत्वपूर्ण यह है दोस्तों कि माता शीतला का पूजा किया जाए। प्रचलित मान्यताओं के अनुसार दोनों ही दिन पूजन से माँ प्रसन्न होती हैं और आशीष देती हैं। माता शीतला के नाम से ही स्पष्ट है कि माँ किसी भी समस्या से शीतलता प्रदान करती हैं। यदि किसी बच्चे को त्वचा संबंधी रोग हो या अन्य गंभीर बीमारी हो जाए तो उसे माता शीतला का पूजन करना चाहिए, उसे इस बीमारी से जल्द राहत मिलेगा। sheetla ashtami के दिन माँ शीतला का विधिवत पूजन करने से घर में कोई भी व्याधि नहीं रहती और परिवार के लोग निरोग होते हैं। दोस्तों माँ शीतला हाथों में कलश, सूप, मार्जन अर्थात झाड़ू तथा नीम के पत्ते धारण किए होती हैं तथा गर्दभ की सवारी किए एक अद्भुत मुद्रा में विराजमान रहती हैं। शीतला माता के संग ज्वरासुर अर्थात ज्वर का दैत्य, हैजे की देवी, 64 रोग, घंटकर्ण, त्वचा रोग के देवता एवं रक्तवती देवी विराजमान रहती हैं। इनके कलश में दाल के दानों के रूप में विषाणुनाशक, रोगाणुनाशक, शीतल स्वास्थ्यवर्धक जल होता है।
स्कंद पुराण में इनकी अर्चना स्रोत को शीतलाष्टक के नाम से व्यक्त किया गया है। शीतलाष्टक स्त्रोत की रचना स्वयं भगवान शिव जी ने लोक कल्याण हेतु की थी। sheetla ashtami से जुड़ी हुई कई मान्यताएं समाज में प्रचलित हैं। महिलाएं अपने बच्चों की सलामती के लिए, उन्हें हर प्रकार के रोग से दूर रखने के लिए और घर में सुख समृद्धि के लिए शीतला माता की पूजा करती हैं। मान्यता है कि घर में शुद्ध मन से शीतला माता की पूजा होती है, वहाँ हर प्रकार की सुख समृद्धि बनी रहती है। बताया जाता है कि जिस घर में चेचक से कोई बीमार हो उसे ये पूजा नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, इस साल यानी 2019 में sheetla ashtami का व्रत मनाया जाएगा 28 मार्च को। उस दिन बृहस्पतिवार है और उस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त है सुबह छः बज के सत्ताईस मिनट से शाम के छः बज के सैंतीस मिनट तक। दोस्तों, ये 12 घंटे 9 मिनट का मुहूर्त है, ये बहुत ही लंबा समय है। इस दौरान आप आराम से अपनी पूजा कर सकते हैं, माँ को भोग और प्रसाद अर्पित कर सकते हैं। दोस्तों, हम देख लेते हैं कि पूजा की विधि क्या है और पूजा में आपको किन बातों का विशेष ध्यान रखना है। दोस्तों, sheetla ashtami पूजा की विधि बहुत ही सरल है, परंतु इसमें कुछ बातों का विशेष ध्यान रखना रहता है। छोटी-छोटी नियम हैं जिनका पालन करना होता है। जैसा कि मैंने बताया कि भारतीय सनातन परंपरा के अनुसार महिलाएं इस व्रत को अपने बच्चों की सलामती के लिए, आरोग्यता के लिए और घर में सुख समृद्धि के लिए करती हैं। बसोड़ा में दोस्तों मीठे चावल, कढ़ी, चने की दाल, हलवा, रबड़ी, बिना नमक की पूड़ियाँ, पुए आदि एक दिन पहले ही रात में बना करके रख लिए जाते हैं और सुबह घर व मंदिर में माता की पूजा अर्चना कर महिलाएं शीतला माता को बसोड़ा का प्रसाद चढ़ाती हैं। पूजा करने के बाद घर की महिलाएं बसोड़ा का प्रसाद अपने परिवार में बांटकर सभी के साथ मिलजुल कर बासी भोजन ग्रहण करके माता का आशीर्वाद लेती हैं। दोस्तों, sheetla ashtami में जो प्रसाद माता को अर्पित किया जाता है वो अपने अपने पारिवारिक परंपरा के अनुसार थोड़े-थोड़े से अलग होते हैं, परंतु आमतौर पे जो चीज़ें चढ़ाई जाती हैं उसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ। sheetla ashtami के एक दिन पहले रात में ही आपको बना लेने होते हैं ये सारे प्रसाद। उसमें आप बनाते हैं मीठा भात, खाजा, चूरमा, मगध, नमक पाड़े, शक्कर पाड़े, बेसन की चिक्की, पुए, पकौड़ी, रबड़ी, बाजरे की रोटी, पूड़ी, सब्जी आदि। ये सारी चीज़ें आप एक दिन पहले बना लें। कुल्हड़ में मोठ और बाजरा भिगो दें। इनमें से कोई भी प्रसाद आपको खाना नहीं है जब तक कि ये माता को अर्पित ना हो जाए। माता जी की पूजा के लिए ऐसी रोटी बनानी चाहिए जिसमें लाल रंग की सिकाई का निशान ना हो। उसी दिन यानी sheetla ashtami के एक दिन पहले रात में सारा भोजन बनाने के बाद रसोई को साफ करके और उसके बाद सुबह में आपको पूजा करनी होती है। पूजा की और सारी चीज़ें भी इकट्ठा कर ले, जैसे रोरी, मोली, पुष्प, वस्त्र, जो भी आपको माता को अर्पित करना है। पूजा के बाद चूल्हा आपको नहीं जलाना होता है। तो sheetla ashtami के एक दिन पहले आप यानी कि सप्तमी को नौ खंडवारे, एक कुल्हड़ और एक दीपक कुम्हार के यहाँ से मंगवा लें। बसोड़ा के दिन सुबह जल्दी उठकर आपको ठंडे पानी से स्नान करना होता है और उसके बाद एक थाली में कंडवारे भरें। कंडवारे में थोड़ी सी दही, रबड़ी, चावल जो आपने बनाया है, मीठा चावल, पुला, पुआ, पकौड़ी, नमक पाड़े, रोटी, शक्कर पाड़े, भींगा मोठ, बाजरा आदि जो भी आपने बनाया है वो सब रख लें। दोस्तों, एक अन्य थाली में पूजा की और दूसरी सामग्रियां रख दें, जैसे कि रोड़ी, चावल, पुष्प, मेहंदी, काजल, हल्दी, मोतियों की माला, वस्त्र, होली वाले बड़कुलों की एक माला व सिक्का। साथ ही आपको शीतल जल से एक कलश भर के भी रख लेना है। अब पानी से बिना नमक का आटा गूंथकर एक आटे का छोटा सा आप दीपक बना लें। इस दीपक में रुई की बत्ती घी, घी में डुबो करके लगा देनी है। यह दीपक बिना जलाए ही माता जी को चढ़ाई जाती है। पूजा के लिए साफ सुथरे और सुंदर वस्त्र धारण करें। पूजा की थाली पर, कंडवारों पर एक तथा घर के सभी सदस्यों को रोड़ी हल्दी से टीका करें, खुद भी टीका करें। इसके बाद दोस्तों हाथ जोड़कर माता से प्रार्थना करें, हे माता मान लेना, शीली ठंडी रखना, ऐसा आप दोहराएं। इसके बाद मंदिर में जाकर पूजा करें। यदि शीतला माता घर पर हो तो घर पर ही पूजा कर सकते हैं। सबसे पहले माता जी को जल से स्नान कराएं, रोड़ी और हल्दी का टीका लगाएं, पुष्प अर्पित करें, फिर काजल, मेहंदी, लच्छा वस्त्र अर्पित करें, पूजा सामग्री अर्पित करें। बड़बूले की माला व आटे का दीपक बिना जलाए आपको माता को अर्पित करना है। आरती व लोकगीत आदि आप गाएं, माता की अर्चना करें। अंत में वापस जल चढ़ाएं और चढ़ाने के बाद जो जल बहता है उसमें से थोड़ा सा जल लोटे में डाल लें। यह जल पवित्र होता है। इसे घर के सभी सदस्य आंख पर लगाएं। थोड़ा जल घर के हर हिस्से में छिड़क देना चाहिए। इससे घर की शुद्धि होती है और पॉजिटिव एनर्जी का वास होता है। इसके बाद जहाँ होली का दहन हुआ था वहाँ पूजा करें, थोड़ा जल चढ़ाएं, पूजा सामग्री चढ़ाएं। घर आने के बाद पानी रखने की जगह पर पूजा करें, मटकी की पूजा करें। बचा हुआ सारा सामान कुम्हार को, गाय को और ब्राह्मण को दें।
इस प्रकार शीतला माता की पूजा संपन्न होती है। ठंडे व्यंजन परिवार सहित मिलजुल कर खाएं और शीतला माता का पर्व का आनंद उठाएं। दोस्तों, अब बसौड़ा पर्व की पुरानी कथा जान लेते हैं। किंवदंतियों के अनुसार बसौड़ा की पूजा माता शीतला को प्रसन्न करने के लिए की जाती है। कहते हैं एक बार किसी गांव में गांववासी शीतला माता की पूजा अर्चना कर रहे थे और गांववासियों ने गरिष्ठ भोजन माता को प्रसाद रूप में अर्पित कर दिया। शीतला की प्रतिमूर्ति माँ भवानी का मुंह गर्म भोजन से जल गया और वे नाराज हो गई। उन्होंने कोप दृष्टि से संपूर्ण गांव में आग लगा दी। बस केवल एक बुढ़िया का घर सुरक्षित बच गया। गांव वालों ने जाकर उस बुढ़िया से घर न जलने के बारे में पूछा तो बुढ़िया ने माँ शीतला को गरिष्ठ भोजन खिलाने वाली बात कही और कहा कि उन्होंने रात को ही भोजन बनाकर माँ को भोग में ठंडे बासी भोजन खिलाए, जिससे माँ ने प्रसन्न होकर बुढ़िया का घर जलने से बचा लिया। बुढ़िया की बात सुनकर गांव वालों ने माँ से क्षमा मांगी और sheetla ashtami के दिन माता को बासी भोजन खिलाकर माँ का बसौड़ा पूजन किया। दोस्तों, ये थी बसौड़ा पर्व की पौराणिक कथा, पूजा विधि और नियम। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for now, bye bye.